हेलो my YouTube family, कैसे हो? आई होप गाइज आप ठीक होंगे। तो गाइज ethical hacking की हमारी नंबर फर्स्ट वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Information Security के बारे में, यानी Information Security है क्या, हमको इसकी क्यों ज़रूरत पड़ती है और ethical hacking में आखिर इसका क्या रोल प्ले करती है। तो गाइज सबसे पहले हम बात करते हैं व्हाट इज़ इंफॉर्मेशन, यानी इंफॉर्मेशन है क्या। तो गाइज हमारी इन्फॉर्मेशन कुछ भी हो सकती है, लाइक किसी का नाम एक इन्फॉर्मेशन है, किसी का फ़ोन नंबर एक इन्फॉर्मेशन है, किसी के आधार कार्ड के बारे में डिटेल एक इन्फॉर्मेशन है, यहाँ तक कि किसी के डेट ऑफ बर्थ भी एक इन्फॉर्मेशन होती है। तो गाइस जो सिंपली इन्फॉर्मेशन होती है गाइस वो ओनली टू टाइप्स की होती है। नंबर वन हमारा फिजिकल इन्फॉर्मेशन, नंबर सेकंड हमारा डिजिटल इन्फॉर्मेशन। अब हम बात करते हैं आखिर फिजिकल इन्फॉर्मेशन होती क्या है। तो गाइस जब भी हमारे जो सिंपली जिसको हम टच कर सकते हो और उसको हम पढ़ सकते हैं वो सिंपली हमारी फिजिकल इन्फॉर्मेशन होती है। फॉर एग्जांपल न्यूज़पेपर है, जो सिंपली हमको न्यूज़पेपर मिलता है, सिंपली हम उसको क्या करते हैं हमारा फिजिकल इन्फॉर्मेशन, क्योंकि हम उसको टच कर सकते हो न्यूज़पेपर को। अगर आपके कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं तो वो भी हमारे फिजिकल इन्फॉर्मेशन के अंतर्गत आती है, क्योंकि हम उसको टच कर सकते हैं, इसलिए वो हमारा फिजिकल इन्फॉर्मेशन कहलाता है। तो I hope वो क्लियर हो चुका होगा। जो फिजिकल इन्फॉर्मेशन होती है, जिस चीज़ को हम टच कर सकते हैं वो हमारे फिजिकल इन्फॉर्मेशन में आता है। अब हम बात करते हैं डिजिटल इन्फॉर्मेशन। तो गाइस डिजिटल इन्फॉर्मेशन वो होती है जिसको हम टच नहीं कर पाते। तो गाइस जैसा कि जब हम इंटरनेट चलाते हैं, इंटरनेट हम कोई भी चीज़ देखते हैं, कोई चीज़ पढ़ते हैं, तो गाइस वो हमारी डिजिटल इन्फॉर्मेशन में आती है। अब बोलोगे भाई कैसे? तो गाइस जो फिजिकल इन्फॉर्मेशन उसको हम टच कर सकते हैं, लेकिन जो डिजिटल इन्फॉर्मेशन उसको हम टच नहीं कर सकते, खाली उसको देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा जो सिंपली इन्फॉर्मेशन होती है वो टू टाइप्स की होती है, फिजिकल और डिजिटल, और दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो गाइस जब हम बात करते हैं इन्फॉर्मेशन और डाटा में क्या डिफरेंस होता है, गाइस 95% इंसानों को ये लगता है कि जो सिंपली इन्फॉर्मेशन और डाटा दोनों एक ही चीज़ है, बट गाइस ऐसा नहीं, डाटा अलग है और इन्फॉर्मेशन अलग है। तो अब हम बात करते हैं कैसे दोनों अलग है और क्या डिफरेंस है दोनों में। तो गाइस सबसे पहले करते हैं बात इन्फॉर्मेशन की। तो गाइस जो इन्फॉर्मेशन होती है गाइस, जब भी इंटरनेट से हम कोई भी चीज़ पढ़ते हैं, देखते हैं, तो गाइस जो सिंपली इन्फॉर्मेशन है वो इन्फॉर्मेशन को खाली हम पढ़ सकते हैं, या फिर कह लीजिए ऑनलाइन या ऑफलाइन उसको हम सिंपली पढ़ सकते हैं। लेकिन गाइस जो सिंपली हमारी इन्फॉर्मेशन है, जब हम उस इन्फॉर्मेशन को अपने सिस्टम में डाउनलोड कर लेते हैं, सिंपली अगर मैं आपको सिंपल शब्द में बताऊं तो जब भी कोई चीज़ हम इंटरनेट पर पढ़ते हैं, ठीक है, तो वो हमारी इन्फॉर्मेशन कहलाती है। लेकिन जब उसको डाउनलोड करके अपने सिस्टम में रख लेते हैं तो वो हमारा डाटा बन जाता है। और गाइस आपको पता है गाइस डाटा से मिलकर हमारा डाटाबेस बनता है। यानी सिंपली जब हम बहुत से इन्फॉर्मेशन को अपने सिस्टम में डाउनलोड करके रख लेते हैं तो वो हमारा डाटा बन जाता है। लेकिन गाइस जो सिंपली बहुत जो डाटा मिलकर हमारा डाटाबेस बन जाता है। तो आई होप आपको क्लियर हो चुका इन्फॉर्मेशन और डाटा में। गाइस जो सिंपली इन्फॉर्मेशन होती है, गाइस इन्फॉर्मेशन हमारी तब तक इन्फॉर्मेशन रहती है जब तक हम उसको पढ़ते, जब तक उसको कहीं जगह इंस्टॉल या फिर डाउनलोड नहीं करते। जैसे हम उसको डाउनलोड कर लेते अपने सिंपली हार्ड डिस्क या फिर एस एस डी या फिर कहीं भी, तो गाइस वो हमारा डाटा बन जाता है। तो आई होप आपको क्लियर हो चुका है इन्फॉर्मेशन और डाटा में ज़्यादा कुछ डिफरेंट नहीं होता। तो हम बात करते हैं सिक्योरिटी की, यानी सिक्योरिटी है क्या, यानी व्हाट इज़ सिक्योरिटी।
तो ये सिक्योरिटी का सिंपली मैंने जैसे आपको मतलब बताया, सिक्योरिटी यानी सुरक्षा। गाइस किसी भी इंसान की या फिर कि-, किसी भी सिस्टम की या फिर किसी भी चीज़ की सुरक्षा करना ही सिक्योरिटी कहलाता है। फॉर एग्जांपल हमारा डाटा है, ठीक है, वो आपका डाटा क्रेडेंशियल हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है, लेकिन गाइस जो हमारा डाटा को जब हम सिक्योर करते हैं या फिर कह लीजिए सिक्योरिटी के साथ उसको रखते हैं तो वो हमारी एक सिक्योरिटी बन जाती है। तो I hope आपको पता चल गया होगा सिक्योरिटी होती क्या है। तो गाइस देखो सिक्योरिटी हर एक जगह होती है। फॉर एग्जांपल देखो आपको कंप्यूटर सिक्योरिटी भी होती है, आपकी होम की सिक्योरिटी भी होती है, एक ह्यूमन की सिक्योरिटी भी होती है और फूड सिक्योरिटी भी होती है, या फिर कह लीजिए हर एक जगह सिक्योरिटी होती है, चाहे वो हेल्थ सिक्योरिटी हो, चाहे वो कंप्यूटर की नेटवर्किंग सिक्योरिटी हो या फिर इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी हो। यानी कह लीजिए सिक्योरिटी हर एक जगह होती है। अगर वो अगर कहीं सिक्योरिटी नहीं है तो समझ लीजिए वो कोई क्रेडेंशियल चीज़ नहीं है। वैसे मैंने आपको बताया सिक्योरिटी हर एक चीज़ में होती है। तो I hope आपको पता चल गया होगा सिक्योरिटी के बारे में। अब हम बात करते हैं ethical hacking में सिक्योरिटी का क्या रोल्स होता है। तो गाइस जैसा कि आपको पता है गाइस दिन पर दिन टेक्नोलॉजी एकदम बढ़ती जाती है। हैकर्स क्रैकर्स या फिर कह लीजिए थर्ड पार्टी सिंपली जो कंपनीज होती है वो डेली डेली बेसिस पे किसी न किसी का डाटा ब्रीच हो जाता है हैकर्स के थ्रू। और गाइस अगर एक बार हमारा डाटा किसी भी इंसान के पास चला गया तो गाइस वो हमको ब्लैकमेल तक कर सकते हो और यहाँ तक कि सिंपली कह लीजिए हमसे पैसे भी निकाल सकती है। और गाइस कोई कोई इंसानों को तो इतना मतलब इंपॉर्टेंट डाटा होता है, इतना क्रेडेंशियल होता है कि उस डाटा के रिकवर में वो कुछ भी देने के लिए तैयार होते हैं। तो I hope आपको पता चल गया होगा डाटा क्या और डाटा की क्या वैल्यू होती है। तो गाइज I hope आपको आज की वीडियो में कुछ समझ में आया होगा। तो गाइज बस ये थी आज की वीडियो यानी Information Security के बारे में। तो गाइज जैसा कि आपको पता है इस चैनल पे ethical hacking से रिलेटेड ऐसे ही कंटेंट आपको देखने के लिए मिलते हैं। और गाइज जैसा कि मैंने आपको कहा है ethical hacking की हमारी फर्स्ट वीडियो आने वाले समय में गाइज और आएंगी ethical hacking की वीडियो यानी बेसिक टू एडवांस। तो बस गाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो लाइक कर दो। तो गाइज बस मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम, लव you to all.